टिंटेड या नॉन tinted sunscreen. तो मैं आपको रिकमेंड करती हूँ कि आप लोगों को tinted sunscreen करना चाहिए परचेज। क्यों मैं रिकमेंड कर रही हूँ उसके लिए आपको देखना पड़ेगा आज का पूरा video. Hello friends, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि हमें tinted sunscreen परचेज करना चाहिए या परचेज करना चाहिए नॉन tinted sunscreen. जैसे कि आप जानते हो कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि जिन लोगों की स्किन ऑयली होती है, जिन लोगों की स्किन पे एक्ने पिंपल जैसी प्रॉब्लम रहती है, उन लोगों को कौन सा सनस्क्रीन करना चाहिए परचेज। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि जिन लोगों की स्किन ड्राई है, नॉर्मल है, कॉम्बिनेशन है, उन लोगों को कौन सा सनस्क्रीन करना चाहिए परचेज, यानी कि tinted sunscreen परचेज करना चाहिए या परचेज करना चाहिए non tinted sunscreen. So please guys, let's start it.
So ये है मेरे पास लैक्मे सन एक्सपर्ट में दो सनस्क्रीन, दोनों का पीए लेवल एसपीएफ लेवल बिल्कुल सेम है, 50 एंड पीए ट्रिपल प्लस, यानी कि आपको ये दोनों सनस्क्रीन 97% तक प्रोटेक्ट करेंगे हार्मफुल यूवी रे से। तो ये मेरे पास दोनों स्मॉल पैकेजिंग है। तो ये मेरे पास है 99 रुपीज़ में मैंने परचेज की थी 18 एम एल की पैकेजिंग, और ये मैंने परचेज की थी 290 रुपीज़ में, और ये है 50 एम एल की पैकेजिंग। तो ये आप ओवरऑल पैकेजिंग इन दोनों सनस्क्रीन की देख सकते हो। ये tinted sunscreen में एक ही शेड है अवेलेबल, यूनिवर्सल शेड है। और अगर मैं इन दोनों के कलर टेक्सचर के रिगार्डिंग बात करूं तो आप देख सकते हो जो ये ultra matte lotion based sunscreen है, क्रीम बेस्ड सनस्क्रीन है, एकदम से व्हाइट सनस्क्रीन है। और अगर मैं tinted sunscreen के रिगार्डिंग बात करूं तो आप इसका भी कलर टेक्सचर देख सकते हो, बिल्कुल स्किन कलर है, नेचुरल कलर है जो आपकी स्किन के साथ होता है एग्जैक्ट मैच। तो अब इन दोनों को मैं करूंगी अप्लाई ताकि आप डिफरेंस जान सको।
सो, मैंने ऑलरेडी फेस पे कर लिया है मॉइस्चराइजर को अप्लाई, और मैंने लैक्मे का वो मॉइस्चराइजर अप्लाई किया जो समर सीजन के लिए है परफेक्ट। तो उसका लिंक जरूर चेक कर लें अगर आप परचेज करना चाहते हो समर सीजन के लिए कोई अच्छा मॉइस्चराइजर। तो मैं नॉन tinted sunscreen एक साइड पे अपने फेस पे कर रही हूँ अप्लाई, और एक बार जरूर शेयर करूंगी। और जो ये दोनों सनस्क्रीन है, चाहे tinted sunscreen है चाहे नॉन tinted sunscreen है, यानी कि ये दोनों सनस्क्रीन का यूज मेल्स भी कर सकते हैं, यानी कि फीमेल्स और मेल्स इन दोनों प्रोडक्ट्स का कर सकते हैं यूज। क्योंकि अक्सर क्यूरी होती है क्या मेल इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं, तो डेफिनेटली हर कोई इन सनस्क्रीन का कर सकता है यूज। तो मैंने एक साइड पे ये सनस्क्रीन नॉन tinted sunscreen को कर लिया है अप्लाई। हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपने करना है सनस्क्रीन को अच्छे से ब्लेंड। तो आप देख रहे हो कि मेरी हल्की सी स्किन आपको ब्राइटर दिख रही है, उसका रीजन ये है कि क्योंकि ये व्हाइट सनस्क्रीन है, आप कह सकते हो क्रीम बेस व्हाइट कलर है इस सनस्क्रीन का, इसलिए आपको हल्का सा डिफरेंस नजर आ रहा होगा कि मेरी स्किन दिख रही है ब्राइटर। और मैं दूसरी साइड पे कर रही हूँ ये tinted sunscreen. तो tinted sunscreen को मैंने फेस पे कर लिया है अच्छी तरह से स्प्रेड। तो एकदम से स्किन कलर है जो आपकी स्किन के कलर के साथ एग्जैक्ट हो रहा है मैच, और ये क्विकली ब्लेंड हो जाता है सनस्क्रीन। और मैं फिनिश की रिगार्डिंग बात करूं, ये नहीं कि कम्प्लीटली मैट फिनिश देंगे ये दोनों सनस्क्रीन, ये आपको देते हैं सेमी मैट फिनिश, यानी कि 100% मैट स्किन नहीं करते ये दोनों सनस्क्रीन।
आपकी स्किन को सेमी मैट करते हैं। बट काफी ज्यादा लाइट वेट है, नॉन ग्रीसी है, नॉन स्टिकी है, तो अच्छा ऑप्शन है, आप समर सीजन में इनका कर सकते हो यूज। तो आप डिफरेंस अब देख सकते हो।
जैसे कि आप जानते हो कि अक्सर सनस्क्रीन को अप्लाई करने के बाद कुछ लोगों को व्हाइट कास्ट जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो उन लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन है, उन लोगों को tinted sunscreen ही करना चाहिए परचेज। तो मेरे पास ये लैक्मे के टू डिफरेंट सनस्क्रीन है, एक है नॉन tinted sunscreen और दूसरा है tinted sunscreen. और जो ये नॉन tinted sunscreen है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी कंप्लीट वीडियो किया है शेयर, वो पूरा वीडियो आप चेक कर सकते हो, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और जो ये वाला सनस्क्रीन है ये व्हाइट क्रीम बेस है सनस्क्रीन, और दूसरा लैक्मे ने लॉन्च किया है tinted sunscreen, और इसका एक ही है शेड, नेचुरल शेड है जो हर किसी की स्किन टोन के साथ करता है मैच। तो आपकी स्किन फेयर है, मीडियम है, व्हीटिश है, तो एग्जैक्ट आपकी स्किन टोन के साथ इसका कलर करेगा match. Specially Indian skin tone को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये tinted sunscreen किया है लॉन्च। तो tinted sunscreen यूज करने का मेजर बेनिफिट तो यही होता है कि व्हाइट कास्ट जैसी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती, ये आपकी स्किन के साथ एग्जैक्ट मैच हो जाता है सनस्क्रीन। तो डेफिनेटली जिन लोगों को व्हाइट कास्ट जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जिन लोगों को फेस पे डार्क स्पॉट्स भी हैं इवन, वो जब अक्सर व्हाइट कास्ट वाले सनस्क्रीन को अप्लाई करते हैं, यानी कि क्रीम बेस या लोशन बेस्ड सनस्क्रीन को अप्लाई करते हैं, उनके जो डार्क स्पॉट्स हैं और ज़्यादा विजिबल होना स्टार्ट हो जाते हैं, स्किन उनकी ग्रे दिखना स्टार्ट हो जाती है। तो उन लोगों के लिए भी बेस्ट ऑप्शन है आप tinted sunscreen का करें यूज। और अगर मैं इन दोनों सनस्क्रीन के रिगार्डिंग बात करूं, ये किन लोगों की स्किन को करेंगे सूट, ये दोनों सनस्क्रीन सूट करेंगे ड्राई स्किन वालों को, नॉर्मल स्किन वालों को और कॉम्बिनेशन स्किन टोन वालों को। तो जिन लोगों की स्किन टाइप नॉर्मल है, ड्राई है, कॉम्बिनेशन, वो इनका यूज कर सकते हैं। जिन लोगों की स्किन का कलर फेयर है, मीडियम है, व्हीटिश है, वो इन सनस्क्रीन का डेफिनेटली कर सकते हैं यूज। और जिन लोगों की स्किन काफी ज्यादा डार्क है उन लोगों को मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप लोग जेल बेस्ड ट्रांसपेरेंट सनस्क्रीन का ही करें यूज। तो overall guys, dry normal combination skin वालों के लिए हर सीजन के लिए बेस्ट ऑप्शन है, आप इन सनस्क्रीन को कर सकते हो परचेज। इन दोनों में से परचेज करना है तो tinted sunscreen को करें परचेज, ताकि आपको व्हाइट कास्ट जैसा कोई भी इशू ना फेस करना पड़े। और इन दोनों सनस्क्रीन में उन्होंने जिंक ऑक्साइड का, टाइटेनियम डाइऑक्साइड का किया है यूज। तो अगर मैं टेक्सचर के रिगार्डिंग बात करूं, जो ये वाला सनस्क्रीन है, tinted sunscreen है, ये थोड़ा सा ज्यादा लाइटर है as compare to non tinted sunscreen. Quickly blend हो जाता है एज कंपेयर टू दिस. ये थोड़ा सा टाइम लेता है, आपको इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड करना पड़ेगा। अगर आप इस सनस्क्रीन को अच्छे तरीके से ब्लेंड नहीं करोगे तो डेफिनेटली व्हाइट कास्ट नजर आएगी, बट अगर आप इसका यूज करोगे ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी, ये क्विकली ब्लेंड हो जाता है, व्हाइट कास्ट का तो बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। तो एक बात माइंड में जरूर रखें कि जो ये tinted sunscreen है ये आपके डार्क स्पॉट को हाइड नहीं करता। ये ना सोचे कि आपको कवरेज मिलेगी, तो ये जस्ट आपके लिए सनस्क्रीन का काम करेगा, कोई फाउंडेशन का, कोई बीबी क्रीम, कोई सीसी क्रीम का काम नहीं करेगा, यानी कि कोई कवरेज नहीं मिलती।
जस्ट और जस्ट ये आपकी स्किन टोन के कलर के साथ हो जाता है मैच, जिसके कारण आपको व्हाइट कास्ट जैसी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो यही मेजर रीजन है, इसीलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग अगर इन दोनों में से परचेज करना चाहते हो तो आप इसको ही करें परचेज। सो गाइस, ये था मेरा आज का comparison video and I hope आज का वीडियो देखने के बाद अब आप इजीली डिसाइड कर सकते हो कि हमें tinted sunscreen परचेज करना चाहिए या परचेज करना चाहिए नॉन tinted sunscreen, और जिन लोगों की स्किन ऑयली है उनको कौन सा सनस्क्रीन परचेज करना चाहिए, वो सारे वीडियो मैंने आप लोगों के साथ किए हैं शेयर। तो अगर आप लैक्मे ब्रांड के अंदर कोई भी सनस्क्रीन परचेज करना चाहते हो वो सारे वीडियो जरूर कर लें चेक, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये था मेरा आज का overall video and I hope guys you like this video. Then please guys don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for watching. Bye bye.